जैसा कि आप ये ब्लाउज़ देख रहे हैं, इसी की आज मैं आपको स्टिचिंग बताऊंगी। तो hello friends, welcome to Riki Fashionworld. अगर तक अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप मेरी वीडियोस देख सकें। तो मैं आपको इसी की स्टिचिंग बताऊंगी। मैंने कटिंग का पार्ट अपलोड करके रखा है, लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर आपको वहां से देखनी हो तो जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपको इन पार्ट्स को ज्वाइन करना है और इसमें मुझे ये कप भी लगानी थी, तो मैं आपको इसमें कप भी लगा करके दिखाऊंगी कि कैसे आप इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये फ्रंट, ये मेरा बैक पार्ट था, इसमें मैं डोरी भी साथ में रख के अटैच करूँगी। तो देखिए इस तरीके से रखा हमने, डोरी इसके अंदर रख ली है। डोरी को रखने के बाद हाफ इंच से कम का मार्जिन लेकर के आपको इसमें सिलाई लगा लेनी है। अगर आपके fabric आपने ज़्यादा मार्जिन ले रखा हो तो हाफ इंच आप आराम से इसमें रख सकते हैं और इस तरीके से सिलाई लगा लीजिए। अब इसका जो बॉटम वाला साइड है वहाँ पे भी आपको इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है, सेम ऐसे ही जैसे हमने हाफ इंच का मार्जिन दे करके सिलाई लगाई है, तो आप भी यहाँ पे भी सिलाई लगा लीजिए। और यहाँ पे आप इस तरीके से जो बैक वाला पोर्शन है वहाँ पे भी आप इस तरीके से साइड से सिलाई लगा लीजिए और आर्म होल के साइड पे भी आपको सेम ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसमें सिलाई लगा ली। सिलाई लगने के बाद इस तरीके से ये मैंने बैक पार्ट पे सिलाई लगा ली है। फ्रंट की मैं आपको स्टिचिंग बता देती हूँ। देखिए फ्रंट को हमने इस तरीके से रख लिया है, लाइनिंग को लाइनिंग के साथ और मेन fabric को मेन fabric के साथ रख के स्टिच करना है। तो देखिए जो सीधा वाला साइड है वो दोनों fabric के वो अंदर साइड पे है, ये जो आउटर वाले साइड पे सारी सिलाइयाँ हमारी आएंगी। तो मैं आपको चलिए इसमें सिलाई लगा करके दिखा देती हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको इस तरीके से आप जित पिन वगैरह लगाई हो तो निकाल लीजिए और यहाँ पे हाफ इंच से कम का मार्जिन दे करके आपको इसे अटैच कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी ब्राइटनेस ज़्यादा हो गई है तो आप ऐसे आपको सिर्फ इसमें आपको सिलाई लगानी है और fabric को खींचना नहीं है। अगर आपकी कटिंग सही रहेगी तो इसमें आपका fabric जो है एक्स्ट्रा नहीं होगा। अगर मान लीजिए आपका fabric ज़्यादा हो जाता है तो आप थोड़ा सा नीचे से कट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने लाइनिंग में सिलाई लगा दी थी। अब जो हमारा ये सैटन वाला fabric है इसको भी हमने इसमें ऐसे ही रख के बाहर साइड को सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरीके से रखा fabric मैंने, इसमें भी मैंने हाफ इंच से कम का मार्जिन ले करके मतलब वन फुट का मार्जिन लिया इसमें मैंने, और यहाँ पे भी हमें बराबर से रख के सिलाई लगा लेनी है।
ये देखिए, ये इसको हम बिल्कुल बराबर से रखेंगे और इसमें देखिए बिल्कुल आसानी से इसमें सिलाई लग जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। ऐसे ही इसमें सिलाई लगा लेनी है। देखिए जैसा कि मैंने सिलाई लगा ली थी, सिलाई लगने के बाद ये साइड से जो fabric है ये थोड़ा निकलने वाला fabric है, तो यहाँ पे मैं इसमें इंटरलॉक कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्टर को ई पे रखा था और लेंथ को एस एस पे रखना है, जिसमें अच्छे से सिलाई होकर आएगी और ये जो fabric है वो ज़्यादा नहीं निकलेगा। तो देखिए इस तरीके से हमने इसमें सिलाई लगा ली है। सिलाई लगने के बाद अब ये जो दूसरी इस तरीके से ये नज़र आएगी, मैंने सारे पीसेस को ज्वाइन कर लिया है। अब इस अब इसमें हमें कप लगाना है। तो कप के लिए देखिए जो मैंने निशान लगाया था टेन इंच पे, वहाँ पे इस तरीके से आपको मार्क कर लेना है। ये देखिए अब जो कप है वो हम इसके ऊपर रख के अटैच करेंगे। तो पहले आप एक बार ये चेक भी कर सकते हैं ये कितना है, तो ये टेन इंच पे ही रखना है हमें इस तरीके से, यहाँ से भी टेन इंच पे है। अब देखिए कप को सबसे पहले आपको कप का मिड निकालना है और इसको एक और पर फोल्ड कर लेंगे तो ये इस तरीके से ये फोर फोल्ड हो जाएगा और निशान आप इस तरीके से यहाँ पे लगा लीजिए। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं ये हमने निशान लगा लिया। अब ये जो खुरदरा वाला साइड है और ये जो चिकना वाला साइड रहेगा इसका आपको ध्यान रखना है। ये जो राउंड सा है इसको ऐसे हम कर लेंगे और ये वाला जो साइड रहेगा वो अंदर को रहेगा। यहाँ पे हमने इस तरीके से रखा और यहाँ पे हमने हाफ पे लगाएंगे। अगर आप इसे चाहें तो पूरे राउंड में लगा सकते हैं, मैं इसे सिर्फ हाफ में ही लगाऊंगी। जो हाफ में लगाते हैं इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है और ये देखने में भी बहुत सही लगता है। तो इस तरीके से मैंने दोनों कप पे सेम ऐसा ही निशान लगाया। सबसे पहले आपको मिड का निशान लगाना है, फिर इनके जितने भी निशान जितने भी पॉइंट्स हैं वहाँ पे निशान इस तरीके से लगा लेंगे और ये वाला साइड हमने इस तरीके से अंदर को किया। अब यहाँ पे देखिए मैं इसे पिन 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 लगा करके सिक्योर कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पे जो इसका मिड था, मिड को मिड से मिलाएंगे, जैसे ये कप का मिड और ये यहाँ पे इस तरीके से रखा। यहाँ पे देखिए मैंने पिन अप कर लिया। पिन अप करने के बाद अगर आप बिगनर हैं तो पहले यहाँ पे आप इसे सुई धागे से इसके मिड में टाँक लीजिए, फिर उसके बाद आप इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से रखा, यहाँ पे पिन अप कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब हमने इसमें सिलाई लगानी है तो सबसे पहले आपको इसके नेक पे सिलाई लगानी है, फिर आर्म होल के साइड पे, और ये जो नीचे वाला डिज़ाइन था वहाँ पे आपको इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो पहले मैं आपको इसमें इसके नेक पे सिलाई लगा करके दिखाऊंगी और यहाँ नीचे वाले पार्ट्स पे भी सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ पे हमने इस तरीके से बराबर से रखा और बराबर से रखने के बाद इसके ऊपर आपको इस तरीके से नॉर्मल सिलाई लगा लेनी है। देखिए यहाँ से हमने ये जो शेप है वी नेक वाला, वहाँ पे आपको नीडल इस तरीके से रखनी है। रखने के बाद आप fabric इस तरीके से घुमा लीजिए और इसमें सिलाई लगा लीजिए। जैसे हमने निशान लगाया था, जैसे हमने कटिंग करी है, उसके ऊपर ही आपको सिलाई लगा लेनी है। अगर आपको ये जो शोल्डर है, मतलब जो आपको अगर ये कम रखना हो तो आप कम रख सकते हैं, या फिर अगर आप नॉर्मल पहनना चाहते हैं तो हाफ इंच का मार्जिन दे करके आप सिलाई लगा सकते हैं।
अब देखिए एक साइड पे हमने सिलाई नहीं लगानी है और एक साइड पे हम पूरा इसे स्टिच कर लेंगे। तो दूसरे तरफ का जो आर्म होल है उसको भी हमने सेम ऐसे ही स्टिच कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर से रखते जाएंगे और इसमें हमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब जो नीचे का जो बॉटम है और वो भी हमें सिलाई लगानी है। तो सबसे पहले देखिए ये मेरा फुट निकल गया, तो फुट को भी एक बार लगा के आपको दिखा देती हूँ। फुट इस तरीके से रखेंगे और आराम से प्रेस करेंगे तो ये फुट अटैच हो जाएगी। अब देखिए हमने ये कप को हमने इसके ऊपर इस तरीके से रखा, मिड से मिड मिलाएंगे और इसके ऊपर हमने सिलाई लगा लेनी है। देखिए इसको मिड को चेक कर लेना है आपको। देखिए मैंने चेक कर लिया। चेक करने के बाद आप इसमें नॉर्मल सिलाई लगा लीजिए। अगर आपको ये राउंड में लगानी हो तो राउंड में आपको इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। यहाँ से दो तीन बारी फिक्स करेंगे, फिर एक और बार हम इस तरीके से घुमा करके यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इसे मैंने यहाँ से बराबर से रखा। रखने के बाद यहाँ पे आपको इसे अटैच कर लेना है। ये देखिए इसे मैंने फिक्स कर लिया। दूसरे वाले कप को भी मैं आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल देखिए बराबर से रखेंगे, मिड से मिड मिला के रखना है। ये देखिए पहले हम इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। जैसा कि मिड यहाँ पे है तो मिड को मिड से मिलाया यहाँ पे और बिल्कुल बराबर से रखने के बाद इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा करके दिखा देती हूँ। आप इस तरीके से आसानी से कप अटैच कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें अटैच कर लिया। इसको भी एक बार घुमा देंगे और इसमें भी हमें एक और बार सिलाई लगा लेनी है। अब जो नीचे का बॉटम था वो हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हाफ इंच का मार्जिन दे करके हमने इसमें सिलाई लगा लेनी है। नीचे साइड पे भी मैंने शेप दिया था तो उस शेप के अकॉर्डिंग ही आपको इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। अगर आप यहाँ पे डोरी अटैच करना चाहें तो डोरी अटैच कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो में बता के रखा हुआ है तो मैं उसके भी लिंक दे दूँगी अगर आपको देखना होगा कि यहाँ पे फ्रंट में डोरी हम कैसे अटैच करते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली। यहाँ से भी हम इसे पूरा अटैच कर लेंगे। एक साइड पे मैंने सिलाई नहीं लगाई है क्योंकि हमें यहाँ से fabric को मोड़ना है। अब देखिए ये बैक पार्ट मैंने इस तरीके से रेडी कर लिया था और फ्रंट आप पार्ट देख सकते हैं। आप फ्रंट पार्ट भी इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया है। तो सबसे पहले हम इसको मोड़ने से पहले हम इसमें छोटे छोटे कट लगाएंगे कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। आर्म होल के साइड पे भी हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। कट लगाते समय आपको इस बात का ध्यान देना है कि जो थ्रेड है और जो एक्स्ट्रा fabric है वो कट नहीं होना चाहिए। तो देखिए यहाँ नीचे साइड पे भी मैंने इंटरलॉक कर लिया था क्योंकि यहाँ से fabric मेरा निकल रहा था। यहाँ पे भी हमने देखिए बिल्कुल ध्यान से छोटे छोटे कट लगाने हैं। जहाँ पे हमने शेप दिया था प्रिंसेस कट वाला, वहाँ पे आपने इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा देने हैं। बैक पार्ट पे भी इसके आर्म होल पे और नेक के साइड पे आपको इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा देने हैं।
कट लगाने के बाद अब हमने इसे जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसको हम सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद इसके हमें आर्म होल को ज्वाइन करना है शोल्डर को, शोल्डर से। तो देखिए fabric हमने इस तरीके से मोड़ा। यहाँ से हम इस fabric एक साइड से मैंने खुला रखा था तो आपको आसानी से ये मुड़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए इस तरीके से ये fabric को हमने इस तरीके से मोड़ लेना है, बिल्कुल आसानी से ये मुड़ जाएगा, ये सीधा हो जाएगा। हमने इसे पलट लेना है। ये देखिए इसके जो साइड के एजेस होंगे आप इसे नुकीली चीज़ की हेल्प से मोड़ सकते हैं या फिर आप हाथ से ही अच्छे से खींचोगे तो ये अच्छे से सीधी हो जाएगी। तो देखिए कप वाला साइड भी सीधा हो गया है। सीधा होने के बाद यहाँ से fabric को बराबर से खींच लेंगे तो यहाँ से भी ये सीधा हो जाएगा। तो देखिए इसे मैंने सीधा कर लिया है। सीधा होने के बाद इसके जो fabric अंदर साइड पे मुड़े हैं उसको भी हमने सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद नॉर्मल आपको इसके ऊपर आयरन कर लेनी है, क्योंकि जब भी हम कोई डिज़ाइनर Blouse बनाते हैं या फिर इस तरीके की जो Blouse बनाते हैं उस पर आयरन करना ज़रूरी होता है, जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आता है। तो देखिए इस तरीके से ये मैंने सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद इसके ऊपर मैं आपको आयरन करने के बाद दिखा देती हूँ। देखिए मैंने इस पर आयरन कर लिया है। आयरन होने के बाद ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब हमने इसके शोल्डर को शोल्डर से अटैच करना है। तो बैक पार्ट को मैंने कुछ नहीं किया है, बैक पार्ट मेरा उल्टा ही है। तो लाइनिंग वाला जो साइड रहेगा वो ऊपर साइड को रहेगा। और ये जो देखिए हमारा जो मेन जो फ्रंट वाला पार्ट है उसको हमने इस तरीके से रखा, लाइनिंग वाला पार्ट जो है वो ऊपर रहेगा। अब यहाँ साइड से जो जगह छोड़ी थी मैंने बैक पार्ट में, वहाँ से हम इस तरीके से शोल्डर को बाहर साइड को लेकर आएंगे इस तरीके से, और बिल्कुल दोनों शोल्डर को मिला के रखना है इस तरीके से। दोनों शोल्डर आप इस तरीके से मिला के रख लीजिए। मिलाने के बाद यहाँ पे आप इसे पिन अप कर लीजिए। पिन अप करने से ये फ़ायदा होगा कि जब आप इसमें सिलाई करोगे तो जो शोल्डर है वो खिसकेगी नहीं और इसमें सिलाई बहुत अच्छे से होकर आएगी। तो देखिए यहाँ से मैंने शोल्डर रख लिया। दूसरे वाले शोल्डर को भी सेम ऐसे ही हम यहाँ से अंदर ले जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर से पास किया। पास करने के बाद यहाँ से हम शोल्डर को बाहर निकालेंगे, फ्रंट वाले शोल्डर को, और दोनों शोल्डर को बराबर से मिला के रखना है। और यहाँ पे आप पिनअप कर लीजिए। पिनअप करने के बाद आपको इसके ऊपर नॉर्मल सिलाई लगा लेनी है। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा करके दिखा देती हूँ। सिलाई लगाने के बाद आपको नॉर्मल इसकी साइड की फिटिंग पे सिलाई लगानी रहेगी। तो मैं आपको पहले इसे शोल्डर को ज्वाइन करके दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे इस तरीके से रखा और हाफ इंच का मार्जिन दे करके आपको इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। इसको हम यहाँ से घुमा लेंगे और एक और बार इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों शोल्डर को सेम ऐसे ही हम सिलाई लगा करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए दोनों शोल्डर को पहले बराबर से रखा मैंने। यहाँ पे इस तरीके से रखने के बाद ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगा ली। अब हमने इसकी साइड की जो फिटिंग का निशान था उसके ऊपर भी सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने पहले शोल्डर यहाँ से ज्वाइन कर लिया है। शोल्डर ज्वाइन होने के बाद ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब हमने देखिए जो बैक वाला पार्ट है उसको भी इस तरीके से सीधा कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए शोल्डर मैंने ज्वाइन कर लिया। ये देखिए यहाँ से भी ये ज्वाइंट होकर के इस तरीके से नज़र आएगा। सिलाई सारी अंदर साइड को चली जाएंगी, जिसे ये देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए इसको मैं आपको पूरा सीधा करके दिखा देती हूँ। तो देखिए सीधा होने के बाद ये कुछ इस तरीके से आएगा। और ये जो बैक वाला पार्ट है उसमें आपको सिर्फ एक टक्स लगाना है और यहाँ पे साइड साइड में हुकाई की पट्टी बना करके रेडी करना है। तो मैं आपको आगे चल के दिखा देती हूँ। तो पहले इस fabric को हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसके ऊपर आप नॉर्मल आयरन कर लीजिए। ये देखिए इसे मैंने यहाँ से सीधा कर लिया, ये सीधा हो गया है। सीधा होने के बाद इसके ऊपर मैं आपको यहाँ पे जो है आई हुक की पट्टी बना करके रेडी करना है। ये देखिए पहले दोनों इनको चेक कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो हुक आई वाली पट्टी है वो डेढ़ इंच की है और हुक वाली पट्टी जो रहेगी वो थ्री इंच की रहेगी, जो ढाई इंच पे बन के रेडी हो जाएगी। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए पहले जो आई वाली पट्टी है उस नहीं सॉरी हुक वाली पट्टी है उस पर मैंने सिलाई लगाई इस तरीके से। इसको हम यहाँ से मोड़ लेंगे और इसके ऊपर टॉप सिम लगा लेना है कुछ इस तरीके से। ये मैंने टॉप सिम लगा लिया। अब देखिए इसको हम इस तरीके से अंदर साइड को मोड़ करके ये वन इंच की पट्टी हम रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैं हेमिंग करूँगी तो पहले इसके ऊपर मैं नॉर्मल बड़ी सिलाई लगा देती हूँ, बाद में सिलाई को मैं खोल दूँगी। अब ये जो आई वाली पट्टी है उसको देखिए हमने यहाँ पे रखा, रखने के बाद यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा ली। अब इसको देखिए हमें अंदर साइड को इस तरीके से हल्का सा मोड़ेंगे, फिर यहाँ पे कवर कर लेना है जो सिलाई वाला पोर्शन था, और एक इंच की पट्टी जो है बाहर साइड को आ जाएगी इस तरीके से। यहाँ पे हमने टॉप सिम लगा लेनी है। इसकी पे हमें आई बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से ये हमने रेडी कर लिया है। रेडी करने के बाद इसकी जो साइड की फिटिंग का निशान है वो मैं लगा लेती हूँ। आपका जो भी measurement हो आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। अगर आपको इस तरीके से समझ में नहीं आया तो आप डेढ़ इंच का मार्जिन लेकर के दोनों साइड पे सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। सेम ऐसे ही दूसरे साइड पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है और ये जो थोड़ा सा खुला वाला पार्ट है उस पर आप इंटरलॉक कर लीजिए, जिससे इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने ब्लाउज़ बना करके रेडी कर लिया था। इसे मैंने टसल्स लगाए हुए हैं। अगर आप चाहें तो रेडीमेड भी टसल्स लगा सकते हैं। तो फ्रंट से जो ब्लाउज़ का लुक आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा। ये मेरी रिक्वेस्टेड वीडियो थी और इसमें मुझे कप भी लगाने के लिए बहुत से लोगों ने कमेंट करा था, तो इसलिए मैंने आपको इस डीप वी नेक में कप भी लगा करके दिखा दिया है। तो आप इस तरीके से ब्लाउज़ बना करके रेडी कर सकते हैं।
ये देखने में आप देख सकते कितनी ब्यूटीफुल लुक आ रहा है इसका। ये मैंने आलिया भट्ट वाली ब्लाउज साड़ी का जो थीम है उस पर बनाई थी मैंने ये। तो आप भी इस तरीके से नवरात्रों में पहनने के लिए, दिवाली भी आ रही है तो उसमें भी पहनने के लिए आप इस ब्लाउज़ को बना सकते हैं। तो होप you like it. अगर आपको आज का मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो वीडियो से रिलेटेड अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, thank you.